वेल्कम ची यूट्यूब चैनल दोस्तों आज इस लिए में हम बनाने वाले हैं डिजाइनर वीफ रॉग फोर फोर तो फायर वीबिगल जिससे बनाने के लिए यहां पर हमने वन एर हाफ मीटर प्रिंटेड फैबिट लिया है और वन मीटर ब्लेक फैबिट लिया है तो चलि दुरों को साथ में इस तरीके से हमें अरेज करना है जिसकी प्रोड्रस हमने लिए है शिस्टे निचेस और लेंध हमने लिए है फिप्टे निचेस जिसे दुरों को साथ में इस तरीके से हमें टूप फोर करना है और यहां पर हम मार्किंग करने है टॉप पार्ट के लिए तो फोल्डे एडिया से सॉल्डर हम लेंगे 5 एचेस और यहां से आम होल हम लेना है 5 एचेस और इन दोनों पॉइंट्स को मिलाते हो मैं लाइड रोकर नहीं इस तरीके से अब यहां पे चेस्ट का पार्ट हम लेंगे 7 एड़ फिचेस वहल का सरांड शेफ देते हुए आम होल्ड रोकर नहीं इस तरीके से अब उपर से टोप पार्ट की लेंथ हमने लिए 15 एचेस और यहां से ब्रहुने सम लेंगे 7 एड़ फिचेस अब ने के ब्रहुने सम यहां पे लेंगे 2 एड़ फिचेस और लेंथ हमें लेनी है 3 इचेस और 1 इच फ्रेंट और बेक के लिए और हलका स्रांड शेफ देते हुए नेक डो करना है यहां पे इस तरीके से अब हमें इससे कट कर लेना है तो यह देखे हमने इससे कट कर लिया है और इससे ओपन करेंगे और यहां पर प्रिंटेर फेब्रिक को यहां सेलक करेंगे और ब्लेक फेब्रिक को फिर से हमें टूफोल करना है स्पार्ट को और यहां पर हमें ने कट कर लेना है इस तरीके से और इससे ओपन करेंगे तो हमें दो प्सिस मिल गए हैं यहां पर फ्रन्ट रोबेक के लिए इस तरह से अब यहां पे ब्लेफ फैब्रिक को हमें इस तरीके से रेक्टेगुलर सेट में नेक्डरो करना है और इससे कटका लेना है और यहां पे हमें पैटर्न करनी है फ्रन्ट साइड के लिए तो यहां से हमें मार्किंग करनी है इस तरीके से स्टेट लाइन डोब करनी है और यहां से अलकासा राउंड शेप देते हुए कॉर्णर दखा में शेफ ड्रो करना है पैटर्न के लिए अब हम इससे कट कर लेना है तो देखिया हमने इससे कट कर लिया है और यहाँ पे स्पार्ट के शेफ में प्रिंटेट फब्रिक से हमें स्टिफ्स कट करनी है तो इस तरी किसे प्रिंटेट फब्रिक के उपर हमें करनी है और as it is हमें इससे कट कर लेना है इस तरीके से तो देखे हम ने इससे कट कर लिया है और इसे ओपन करेंगे और इस प्रिंटर फैब्रिक को यहां पर स्टिप्स को अटेश कर लेना है तो इसके उबर उटर रखेंगे और हम मिलाते जाना है अच्छे से और उपर से हमें स्टिप्स कर लेना है यह देखे हमने फ्रंट साइड के लिए हमने पैटर रेड़ी कर ली है और यहां पर एक्स्ट्रा फेब्रिक को हमें रेवू करना है इस तरीके से तो यह हमारा टॉप का फ्रंट साइड है उपर से हमें कवर्स ले लगा देने ही यहां पर इस तरीके से अब यहां पर दोनों पार्स के लिए हमें बेस फेब्रिक करने है तो बेस फेब्रिक के उपर में फेब्रिक को सिधा रखना है इस तरीके दोनों पार्स को और एज इट इस मार्क करने के बाद दोनों पार्स के लिए हमें बेस फेब्रिक कर लेने है तो दीखे हमने दोनों डुन बैस स्भी कटकर लिए हैं और Г min के उपलाधना है इस तरीके से हाँ अच्छे से मिलाएंगे हम में और बैसको यहां पर रखना है और यहां पर ने अरफ पार्ट में अर wanna सिलाइक करनी है दोनों पार्ट में फ्रंट और एक में इवी कि हमने सिलाइक कर ली है और यहाँ पर कि अब हलके हाथों से हमें नौचिस लगाने हैं जहां भी हमने सिलाइक कि वहाँ पर कि आप होल्स पर और नेक पार्ट में हलके हाथों से कर्स लगाएंगे और उंचेस लगाने के बाद दोनों पाथ को हमे हमे रैट पर तेन कर लेना है तो इस तरीके से टॉप के फ्रंट और वेक को हमने रैट सेट बटन कर लिए हैं और यहां पर एक और राइट लगते हों दुसारा पाथ ज्छरूदर है सब्सक्राइब करना है दो रोडर में हमें सिलाइब करनी है अब यहां पर प्रिंटर फैर्बिक से हमने स्टिफ कट की है जिसकी प्राइब समने लिए 3.5 इचिस और लेंथ हमने रखी है रिबन 60 से 70 इचिस जिससे हम रखल बना के अट्रिश करेंगे तो एक बोडर को रोग शाइट पर डबल फोल करते हैं सिलाइक करनी है यहां पर इदेखे हमने बोडर को फोल्ड कर लिया है और एक बोडर पर हमने सिलाइक कर लिए है तो इधाय को अलग करके हलके हासे खिचना करणा है कुल लैंथ में इस तरह alumin सिजraऊन करेंगे और को यहां पने हम रेडी करनी है तो प्रसित के लिए तो यह देखे हमने रखल अब रेडी कर लिए और अबिश्क करना है तो यहां पर आट्रिंड कर灹 लेना है लेकिन सबसे पहले यहाँ पर Black Fabric से हमे देने地 स्टिफ कटके है जिसे हमें इस तरीके से two full करना है स्टिफ को और यहाँ पर इस तरीके से इसके वपर हमें उल्टा रखना है और हमें इस त्इलाए करनी है बोडर को मिलाते हुए ये रिख्या में सिलाइक कर ली है और वापस हमें इसे एक्ष्टा फैब्रिक को इस तरीके से बोड़ना है और इसके उपर फोल्ड करते हुए इसे क्लोज करते जाना है बोडर को और हमें सिलाइक करनी है और यहां से रफल को इस तरीके से हमें आटेश कर लेना है स्टिप्स को हमें फोल्ड करते जाना है और उपर से हम सिलाइक करनी है और यहां तक हमें इसे आटेश कर लेना है यह देखिया हमने रफल यहां पर आटेश कर ली है इस तरीके से और एक को राइट रखते हुए दूसरा पार्ट इसके उपर हमें उल्डर रखना है और दोनों शॉल्डर अटेश का लिए हैं और बॉटम के पार्ट के लिए हमने दो रेक्टेगल पीसे कट किये हैं प्रिंटर फैब्रीक से और ब्लेक फैब्रीक से हमने दो स्टेप्स कट की है इस तरी के से जिसकी ब्रॉडनेस नहीं लिए है 36 इचिस और लेंध हमने लिए हैं, 10 इचिस और 2 इचिस. दोनों पार्ट्स को और रेज़ करेंगे, फरंट रोल एक को यहाँ पे, और इसके उपर स्टीप्स को हमें उल्टा रखना है निच्वर रोल पे, और हमें इस सिलाय करनी है, और इसी तरीके से दोनों स्टिप्स को हमें आटेश करना है और वापस इसे रोंग स्टाइट पे डबोल फोल करते हैं इस सिलाइक करना है स्टिप्स को यह देखिया हमने दोनों पार्ट यहां पे रेडि कर लिया है और को हमने फोल्ड कर लिया है और अपर ओडर पर हमें बड़ा नवर्प की सिलाए करनी है और यहां पर हमें गैधरिंग करना है यह देखिया हमने दुरों पार्ट में गैधरिंग कर लिया है बॉटम का पार्ट हमें रेडिक कर लिया है और बॉटम को टॉप पार्ट के उपर हमें उल्टर रहना है और हमें सि सलाय करनी है और वी तरीके से बेक पार्ट को भी तॉप पार्ट के साथ अररेज करना है यह देख्या में टॉप और बोटम जोट के लिए हैं दोड़ों पार्ट सक्युराइजर के लिए है और यहां पर अब उपर से 10 इचिस डाउन पर हमें मार्क करना है फ्रंट साइड पर इस तरीके से और यहां पर बैल्ट को हमें अरेश करना है और इसके उपर बेक का पाड़ हमें उल्टा रखना है और यहां पर अच्छे से मिलाएंगे फ्रंट रोल बेक को दोनों साइड से वर इसकी डिस्टन्स में हमें से लाइक करनी है यह देखिया हमें इस तरीके से फ्रॉक को फ्रिटिंग कर लिया है और इसी के साथ ही यह वेव फ्रॉक हमारा रेड़ी है तो फाइनली तयार है हमारा designer और फॉल वीड फ्रॉग दोस्तों अगर आपको यह मारे डिजाइन अच्छे लगी तो उडियो को लाइक करें शेर करें सब्सक्राइब करें हमारे चेनल को और उस बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको हमाराने वाले सभी उडियोस की नोटिफिकेशन्स मेरते रहें थैंक्स पुरॉचिंग छुरॉचिंग